नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चलिए जानते हैं देश विदेश की ग्यारह प्रमुख खबरों को। Kim Jong से जुड़ी खबर आई सामने, जहां एक तरफ बीते कुछ दिनों से ऐसी खबरें आ रही थी कि उत्तर कोरिया के तानाशाह Kim Jong की तबीयत काफी ज्यादा खराब है। वहीं कई लोगों ने तो उन्हें दुनिया से अलविदा तक होने की बात कह दी थी। लेकिन इन सभी अटकलों को पीछे छोड़ते हुए बीते दिन उत्तर कोरिया के तानाशाह Kim Jong की तस्वीर सामने आई है। उत्तर कोरिया की एक एजेंसी ने दावा किया है कि Kim Jong पूरी तरह से स्वस्थ और ठीक है। वहीं एक समाचार एजेंसी ने बताते हुए यह बताया है कि हाल ही में वह खाद बनाने वाली फैक्ट्री का उद्घाटन करते देखे गए थे। वहीं इस रिपोर्ट में यह भी लिखा गया था कि Kim Jong उन अपनी गाड़ी से उतरे थे, जहां पर वहां मौजूदा लोगों ने तालियां बजाकर उनका स्वागत किया था। इतना ही नहीं, आयोजित इस कार्यक्रम के साथ उनकी बहन और कई बड़े अधिकारी भी मौजूद थे, जिसके बाद Kim Jong को लेकर जारी सारी अटकलों पर पूर्ण विराम लग गया। रेड, ऑरेंज और Green Zone में आने वाले जिलों के हिसाब से मिलेगी राहत। Covid नाइनटीन के बढ़ते असर को देखते हुए एक बार फिर से केंद्र सरकार ने बंद की अवधि को बढ़ाने का ऐलान जारी किया है। उसके बाद सभी इलाके को रेड, ऑरेंज और Green Zone में बांटा गया है। वहीं क्षेत्रों के बंटवारे के हिसाब से उन इलाकों में राहत देने की बात कही गई है। खबरों की माने तो Red zone में कार चलाने की छूट मिलेगी, लेकिन कार में एक ड्राइवर के साथ दो पैसेंजर को बैठने की ही अनुमति दी गई है। वहीं दो पहिया वाहन पर सिर्फ एक व्यक्ति ही चल सकता है। सोशल डिस्टेंसिंग के साथ फार्मा, I T, jute packaging आदि उद्योग को चलाने की छूट होगी। वहीं Orange zone की बात करें तो Orange zone में Red zone की मिली अतिरिक्त छूट के अलावा और भी ज्यादा छूट मिलेगी, लेकिन अब कार में ड्राइवर के साथ दो यात्रियों के बैठने की छूट होगी। वहीं Green Zone की बात करें तो इसमें सभी तरह की छूट शामिल होगी। बसों को भी चलाने की अतिरिक्त सुविधा मिलेगी, लेकिन पचास प्रतिशत सीटें खाली रखी जाएंगी। बसों का संचालन करना होगा। हालांकि गृह मंत्रालय ने यह भी साफ कर दिया है कि जोन चाहे कोई भी हो, सभी लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना अनिवार्य होगा। Central Railway ने जारी किया आदेश, कहा सरकार द्वारा रजिस्टर्ड लोग स्पेशल ट्रेन से जा सकेंगे घर। मध्य रेलवे के सी पी आर ओ ने बीते दिन विशेष ट्रेन की सुविधा केवल चिन्हित और पंजीकृत लोगों को देने का ऐलान जारी किया है, जिसके तहत Central Railway ने यह कहा है कि केवल उन लोगों को यह सुविधा मिलेगी जिन्हें राज्य सरकार के अधिकारियों द्वारा रेलवे स्टेशन पर लाया जाएगा। अन्य किसी भी परिस्थिति में रेलवे स्टेशन पहुंचने वाले किसी भी व्यक्ति को यह सुविधा नहीं दी जाएगी। जिसके तहत रेलवे ने यह भी कहा है कि Covid नाइनटीन के मद्देनजर पच्चीस मार्च से देश भर में लागू बंद के कारण विभिन्न स्थानों पर फंसे प्रवासी, श्रमिक, तीर्थयात्री, पर्यटक, छात्रों और अन्य लोगों की वापसी के लिए श्रमिक स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी। हालांकि मंत्रालय के निर्देशानुसार ही चलाया जाएगा। वहीं बीते दिन शुक्रवार सुबह चार बज के पचास मिनट पर हैदराबाद से झारखंड के लिए रवाना हुई है, जिसमें बारह सौ यात्री शामिल थे। ई कॉमर्स कंपनियों को मिली सभी प्रकार के सामान बेचने की अनुमति। कोविड नाइनटीन के बढ़ते असर के कारण केंद्र सरकार द्वारा बंद के ऐलान के बाद ई कॉमर्स कंपनियों का भी काम बंद पड़ा था। हालांकि अब सरकार ने ई कॉमर्स कंपनियों को तीसरे लॉकडाउन में सभी प्रकार के सामान को बेचने की अनुमति दे दी है, जिससे कि अब लैपटॉप, रेफ्रिजरेटर जैसी गैर जरूरी वस्तुएं सहित सभी प्रकार के सामान बेचने की अनुमति केंद्र सरकार द्वारा प्रदान कर दी गई है। कंपनियों ने सरकार के इस फैसले का स्वागत करते हुए कहा है कि इससे लोगों को राहत मिलेगी और लाखों छोटे व मध्यम उपक्रमों और व्यापारियों का कारोबार फिर से शुरू करने में मदद मिलेगी। हालांकि यह छूट केवल ग्रीन और Orange zone में ही दी जाएगी। Red zone में अभी इस तरह की कोई भी छूट नहीं दी जाएगी, जिसके तहत मुंबई सहित सभी प्रमुख शहर फिलहाल Red zone में चल रहे हैं। ऐसे में इन शहरों में अभी छूट मिलने की कोई संभावना नहीं है।
लॉकडाउन में ग्रामीण अर्थव्यवस्था पर केंद्र सरकार की नजर। कोविड नाइनटीन के बढ़ते असर के कारण बीते दिन केंद्र सरकार ने लॉकडाउन के तीसरे चरण की शुरुआत की है, जिसमें केंद्र सरकार की फ्लैगशिप MNREGA योजना ग्रामीण क्षेत्रों में घरों में बेकार बैठे पचास लाख लोगों को रोजगार मुहैया करवाने का काम तेज कर रही है। MNREGA के तहत प्रधानमंत्री आवास योजना, स्वच्छता अभियान, तालाब खुदाई आदि का काम जोर शोर से चल रहा है, जिसके तहत केंद्र सरकार ने छत्तीस हजार करोड़ रुपए पहले ही जारी कर दिए थे। इससे पहले देश में चल रहे लॉकडाउन के बीच ग्रामीण क्षेत्र की अर्थव्यवस्था को गति मिलने का अंदाजा लगाया जा रहा है। इस बाबत ग्रामीण विकास मंत्रालय के अधिकारियों ने बताया कि बीस अप्रैल से चुनिंदा क्षेत्रों में बंद में छूट मिलने के बाद राज्य सरकार से MNREGA के तहत कार्य शुरू करवाने का सुझाव दिया गया था, जिसके बाद वर्तमान समय में पचास लाख ग्रामीण क्षेत्र में मजदूर काम कर रहे हैं और MNREGA के तहत आने वाले कार्यों को अंजाम दे रहे हैं। वहीं विभाग ने यह भी बताया कि बंद के दौरान केंद्र सरकार का पूरा ध्यान ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत करने में है। बंद के कारण ऑटो कंपनियों की पिछले महीने एक भी कार नहीं बिकी। कोविड नाइनटीन के बढ़ते असर के कारण केंद्र सरकार द्वारा बंद के ऐलान के बाद ऑटो कंपनियों का भी काफी ज्यादा नुकसान हुआ है। पिछले महीने की बात करें तो जो कंपनियां एक भी कार नहीं बेच पाई हैं, जिसकी जानकारी मारुति सुजुकी और हुंडई सहित भारत के शीर्ष कार निर्माता कंपनियों ने बीते दिन ही दिया है। साथ ही यह भी कहा है कि ऐसा पहली बार हुआ है जब किसी एक महीने के दौरान कंपनियां एक भी वाहन नहीं बेच पाई है। बंद के कारण वाहन कंपनियों का उत्पादन और बिक्री नेटवर्क पूरी तरह से बंद है। इस दौरान कंपनियां केवल कुछ वाहनों का निर्यात ही कर पाई है। कोविड नाइनटीन के बढ़ते असर के कारण देश भर में पच्चीस मार्च से बंद है और यही कारण है कि Maruti Suzuki India, Hyundai Motor India Limited, Mahindra and Mahindra अप्रैल महीने में कार की बिक्री शून्य कर पाई है। कोविड नाइनटीन से देश को बचा रहे वॉरियर्स को भारतीय सेना करेगी सलाम। Chief of defence staff Bipin Rawat और तीन सेना प्रमुख ने बीते दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए इस बात की जानकारी देते हुए यह बताया है कि कल तीनों सेनाएं कोविड नाइनटीन की जारी जद्दोजहद में लोगों को संभाल रहे डॉक्टर्स, नर्सिंग स्टाफ, सफाईकर्मी आदि के समर्थन में विशेष गतिविधि करेगी। इसके आगे उन्होंने बताया कि भारतीय सेना कोविड नाइनटीन के खिलाफ जारी जद्दोजहद में हर मोर्चे पर तैनात योद्धाओं के समर्थन में तीन मई को फ्लाई पास्ट करेंगी और कोविड नाइनटीन स्पेशल अस्पतालों और चार बस आएंगी। इस दौरान नौसेना के जहाज को रोशनी से जगमगाया जाएगा। खबरों की माने तो तीन मई को वायुसेना देश भर में फ्लाइट पास्ट करेंगी और फ्लाइट पास्ट श्रीनगर से शुरू होकर तिरुवनंतपुरम तक पहुंचेगी, जबकि दूसरा डिब्रूगढ़ से कच्छ तक जाएगा। आपको बता दें कोविड नाइनटीन से भी पूरे भारत ने अपनी चपेट बना रखी है, जिसके कारण अब तक सैंतीस हजार से ज्यादा लोग इससे प्रभावित हो चुके हैं। वहीं इसके रोकथाम के लिए डॉक्टर दिन रात करके लगे हुए हैं। एजुकेशन सेक्टर में होगा रिफॉर्म। कोविड नाइनटीन के बढ़ते असर के कारण शिक्षा व्यवस्था भी अस्त व्यस्त है। छात्रों का समय बर्बाद ना हो और समय पर कोर्स पूरा हो जाए, इसके लिए सरकार ने ऑनलाइन शिक्षा का प्रावधान जारी किया है। वहीं अब शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीते दिन शिक्षा क्षेत्र में सुधार और नई शिक्षा नीति लागू करने के लिए एक अहम बैठक का आयोजन किया था। बैठक में शिक्षा में तकनीक के रोल को लेकर विचार विमर्श किया गया। इस दौरान इस बात पर भी जोर दिया गया कि आने वाले समय में छात्रों की समझ बूझ की क्षमता में विस्तार के लिए ऑनलाइन क्लास, शिक्षा पोर्टल, कक्षावार लाइव ब्रॉडकास्ट का सहारा लिया जाए, जिसके तहत बैठक में इस बात पर जोर दिया गया कि अब देश को एक नई शिक्षा नीति की जरूरत है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय के मुताबिक राष्ट्रीय शिक्षा नीति में कोई बदलाव नहीं किया गया है, मगर अब शिक्षा नीति में बदलाव की जरूरत है।
Maulanas Saad की जांच में जुटे दो और पुलिसकर्मी मिले कोरोना पॉजिटिव। निजामुद्दीन बस्ती में बीते दिन Maulanas Saad की वजह से जमा हुए जमातियों की वजह से कोविड नाइनटीन का असर काफी ज्यादा देखने को मिला था। वहीं अब Maulanas Saad की जांच में जुटे सी बी आई की टीम के दो जवान कोविड नाइनटीन से पॉजिटिव पाए गए हैं। इनमें एक हवलदार, एक सिपाही शामिल है। इससे पहले भी इस टीम के दो पुलिसकर्मी कोविड नाइनटीन से प्रभावित मिले थे। यह हवलदार सिपाही दो तीन दिन पहले ही कोविड नाइनटीन पॉजिटिव पाए गए थे। साथ ही कर्मचारियों को भी आइसोलेशन में डाल दिया गया है। वहीं Maulanas Saad से जुड़े कई अहम सबूत भी सामने आ रहे हैं, जिसको लेकर मौलाना के बैंक अकाउंट में हो रहे लेन देन को लेकर खबरें सामने आई थी, जिससे खाड़ी देशों के पैसे लेने देने की बात भी कही गई थी। मई के पहले हफ्ते में कई राज्यों में हो सकती है बारिश। मई के महीने में अक्सर भीषण गर्मी देखने को मिलती है, लेकिन इस साल सब कुछ उल्टा पुल्टा हो रहा है। कोविड नाइनटीन की वजह से सब घरों में बंद है और वहीं मौसम भी अलग अलग रूप दिखा रहा है। बीते दिन कई राज्यों में जमकर बारिश हुई थी। वहीं मौसम विभाग ने मई महीने के शुरुआती सप्ताह में ही ज्यादा बारिश होने की बात कही है। मौसम विभाग की माने तो मई के पहले हफ्ते में जो आज शुरुआती एक दो दिन में तेज गर्मी देखने को मिलेगी, वहीं आगे वाले दिनों में झमाझम बारिश देखने को मिल सकती है। इतना ही नहीं, मौसम विभाग ने किसानों के लिए इस हफ्ते को मुश्किल भरा बताया है। मौसम की भविष्यवाणी करने वाली निजी एजेंसी के अनुसार भारत में दो से तीन मई के बीच मौसम खुला मिलेगा, जिसको लेकर उत्तर भारत में भारी बारिश होने की संभावना है। ट्रेन और फ्लाइट से यात्रा के लिए Arogya Setu App हो सकता है अनिवार्य। सभी आम नागरिकों के लिए अहम सूचना। केंद्र सरकार द्वारा बार बार समझाए जाने के बावजूद कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने अभी तक Arogya Setu App को डाउनलोड नहीं किया है। हालांकि एक तबका ऐसा भी है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आदेशानुसार तुरंत ही इस ऐप को डाउनलोड करके बैठ चुका है। वहीं अब इस ऐप को डाउनलोड करने को अनिवार्य बनाते हुए गृह मंत्रालय ने सभी आम नागरिकों से एक बार फिर से आरोग्य सेतु को डाउनलोड करने की अपील की है। साथ ही यह भी कहा है कि ट्रेन और फ्लाइट से यात्रा के लिए आरोग्य सेतु को अनिवार्य भी किया जा सकता है, क्योंकि बंद के बाद सबसे बड़ी चुनौती होगी यात्रा के दौरान लोगों के बीच कोविड नाइनटीन को बढ़ने से रोकना। ऐसे में आरोग्य सेतु सरकार के लिए काफी मददगार साबित हो सकती है। हालांकि रेल मंत्रालय ट्रेन में सोशल डिस्टेंसिंग समेत सुरक्षा के अन्य बिंदुओं पर विचार कर रहा है, लेकिन सभी लोगों को गारंटी लेना रेलवे के लिए काफी मुश्किल है। ऐसे में रेलवे ने सभी आम नागरिकों से यात्रा करने से पहले आरोग्य सेतु को डाउनलोड करने की अपील की है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, केंद्र सरकार द्वारा ट्रेन और विमान से यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए Arogya Setu App को डाउनलोड करवाने का फैसला आपके अनुसार कितना सही है, कितना नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।